हेलो एवरीवन, आज है 23 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Alok Industries के बारे में। देखिए, कुछ दिनों से ट्राइडेंट में एक बड़ी तेज़ी देखी और अब जाके आलोक में भी वो रफ्तार देखने को मिल रही है। सात परसेंट की बड़ी तेज़ी आज Alok Industries ने दिखाई है। कोई रीज़न नहीं है, कोई वजह नहीं है। बातचीत करेंगे कि भैया क्या हो रहा है यहाँ पर और क्या हो सकता है। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Alok Industries टेक्सटाइल सेक्टर से जुड़ी हुई स्मॉल कैप कंपनी है और आज सात परसेंट की बड़ी रफ्तार इसने दिखाई है। और अगर हम बात करें ना तो पिछले एक महीने में बाईस परसेंट की तेज़ी है। देखिए, पहले क्या था कि थोड़ा बहुत मूव किया, फिर धीरे धीरे ग्रेजुअली बढ़ता रहा, फिर थोड़ी बहुत तेज़ी दिखाई, फिर वापस गिरावट के साथ थोड़ी बहुत तेज़ी दिखाई और अब एकदम से एक बड़ी रफ्तार इसने पकड़ी है। और देखा जाए तो जो टेक्सटाइल सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनियां हैं ना, उसने पिछले कुछ दिनों में अच्छी रफ्तार पकड़ी है, चाहे वो ट्राइडेंट भी क्यों ना हो, क्योंकि हालांकि ट्राइडेंट में आज डेढ़ परसेंट की गिरावट है, लेकिन पिछले एक महीने में अगर आप देखोगे, हालांकि पिछले दो दिनों में यहाँ पर तेज़ी आई, बत्तीस रुपये से भाग के ये थर्टी सेवन पे गया। अच्छी खासी तेज़ी पिछले दो दिन में दिखाई, उससे पहले कोई तेज़ी नहीं थी यहाँ पर। पिछले दो दिनों में ट्राइडेंट ने काफ़ी अच्छा मूव दिखाया और जाहिर सी बात है जब दो दिन में इतना अच्छा मूव दिखा दिया था तो आज करेक्शन देखने को मिला। तो Alok Industries से भी मैं सेम चीज़ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इसने मूव तो दिखाया है, हो सकता है कि यहाँ से थोड़ा सा और ऊपर चला जाए, लेकिन अगर आप पिछले एक साल का ग्राफ देखो तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं अठारह और उन्नीस रुपये का जो रेंज है ना, वहाँ पर एक रेजिस्टेंस बैठा ज़रूर है। इस बार ये ऊपर उठने की कोशिश तो कर रहा है, देखना होगा कि ये कितना और ऊपर की तरफ जा सकता है। और कहीं ना कहीं अगर मान लीजिए कि इसने उन्नीस रुपये का लेवल तोड़ दिया, फिर आपको इक्कीस बाईस तक के भी लेवल देखने को यहाँ पर मिल जाएंगे। और अभी जो पूरा गेम चल रहा है वो वॉल्यूम का गेम चल रहा है। बड़े बड़े क्वांटिटी में शेयर ट्रेड होते नज़र आ रहे हैं, बड़े वॉल्यूम्स में शेयर ट्रेड नज़र आ रहे हैं, बड़े खेल हो रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि जिस कंपनी, जो छोटी कंपनियां होती हैं, चाहे वो रिलायंस पावर की बात कर लो, चाहे हम बीच में रतन पावर की बात कर लो, या फिर चाहे हम बीच में ब्राइट क्रॉम को भी ये चीज़ आई थी सामने कि क्या होता है कि तीन चार लाख की क्वांटिटी का ऑर्डर लगाया जाता है और पर शेयर अगर पाँच छः पैसे का प्रॉफिट हो जाता है तो प्रॉफिट बुक कर लिया जाता है, जिसमें वॉल्यूम बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और जिसके चलते जो शेयर्स हैं वो धीरे धीरे रफ्तार पकड़ना शुरू कर देते हैं और ये देखने को मिल रहा है। तो मुझे हैरानी नहीं होगी कि Alok Industries भी इसी चलते थोड़ी बहुत तेज़ी दिखा रहा है, क्योंकि अगर हम बात करें तो ऐसी कोई फंडामेंटली वजह नहीं है कि शेयर ने इतना बड़ा मूव दिखा दिया हो। हाँ, अगर आप देखो तो बाकी टेक्सटाइल में भी तेज़ी है। देखो, गवर्नमेंट जो है वो फोकस कर रही है, पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए का इंसेंटिव भी प्रोवाइड करवाया है गवर्नमेंट ने, और सरकार चाहती है कि भैया जो टेक्सटाइल सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करे और अपने सामान को इंडिया के बाहर बेचे और पैसा लेकर आए। यहाँ पर Alok Industries अगर हम बात करने जाए इस कंपनी को लेकर, तो इस कंपनी का जो मालिकाना हक है वो मुकेश अंबानी के पास है, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है। यहाँ पर मार्केट कैप इसका आठ हज़ार 475 करोड़ का है। और जहां तक बात करें तो इनके नेगेटिव चीज़ बहुत सारी है। इनके जो करंट असेट्स है वो करंट लाइबिलिटीज़ से भी कम है। आरओई भी कुछ खास अच्छा नहीं है। कंपनी के परफॉर्मेंस पे अगर हम नज़र करें तो लास्ट क्वार्टर काफ़ी ख़राब रहा था, इनका लॉस था और रेवेन्यू में भी काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी। 1700 करोड़ का रेवेन्यू था। देखो इनका जो रेवेन्यू है ना वो लगातार डिक्लाइन हो रहा है, पहले इसका बढ़ना ज़रूरी है। 1970 करोड़ से घट घट के घट घट के 1410 करोड़ पर आ गया, तो रेवेन्यू में ये डिक्लाइन जारी है। सेम चीज़ प्रॉफिट को लेकर अगर हम देखें तो पिछले 5 क्वार्टर में प्रॉफिट है ही नहीं। लेकिन हाँ देखो अभी चीज़ें नेगेटिव है, इसका मतलब ये नहीं कि आगे भी नेगेटिव रहेगी। कई बार ऐसा होता है कि लोग 3-4 महीने पुराने वीडियो को देखकर ही कहते हैं कि आपने तो मना किया था। तो अगेन जब कंपनी के फंडामेंटल्स बदलेंगे, मान लीजिए कि Alok Industries के अगर अगले क्वार्टर के नंबर्स अच्छे आ जाते हैं तो डेफिनेटली तब इसकी पॉजिटिव कमेंट्री भी आएगी डेफिनेटली। तो ये ज़रूर है कि देखो कंपनी किस पोजीशन में किस रेंज पर है वो जानना ज़रूरी है कि अभी वो नेगेटिव है कि नहीं, अभी वो पॉजिटिव है कि नहीं। कुछ सरकारी बैंक्स हो सकता है कि पहले कुछ टाइम पर अच्छे खासे फंडामेंटल्स पर ट्रेड नहीं कर रहे थे, अच्छे नहीं थे उनके फंडामेंटल्स, लेकिन पिछले 2-3 महीनों में जब चीज़ें बदलती हुई नजर आई तो डेफिनेटली ये हो है कि भैया कमेंट्री चेंज होगी सबकी। जहाँ तक बात करें अगर हम इस कंपनी में शेयर होल्डिंग की, तो प्रमोटर के पास 75% की होल्डिंग है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। ये वो कंपनी है जिसको एनसीएलटी में मतलब दिवालिया हो चुकी थी ये कंपनी, और इस कंपनी को खरीदा था मुकेश अंबानी ने, रिलायंस इंडस्ट्रीज ने। पब्लिक के पास 22.52% की होल्डिंग है, एफआईएस के पास 2.12% की होल्डिंग है। तो देखा जाए तो ज़्यादातर जो क्वांटिटी है वो यहाँ पर पब्लिक और प्रमोटर के पास है। बड़े बड़े फंड हाउस थोड़ी सी दूरी अभी भी बनाए हैं, लेकिन फिर भी अगर आप देखो तो एफआईएस ने खरीदारी करी है और ये अच्छी बात है। 2.03% की होल्डिंग बढ़ के 2.12% पर आई है। हालांकि म्यूचुअल फंड का इंटरेस्ट अभी भी ना के बराबर है। बीच में म्यूचुअल फंड की होल्डिंग थी 0.04% की, अब उन्होंने वो भी बेच दिया है। इंश्योरेंस भी देखा जाए तो लगातार बिकवाली कर रहे हैं। 0.72% की होल्डिंग थी, वो लगातार हर क्वार्टर में डिक्लाइन होकर 0.32 पर आ गई। तो इंश्योरेंस भी अगर आप देखो तो लगातार यहाँ पर बिकवाली करते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए Alok Industries को लेकर ओवरऑल मैं इतना कहूँगा कि देखो कंपनी अभी का जो इसका प्रेजेंट सिनारियो है वो उतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है, लेकिन हाँ बीच बीच में ये आपको मोमेंटम पकड़ता नजर आएगा, बीच बीच में आपको तेज़ी दिखाता नजर आएगा। और अगर आपको पर शेयर 25-30% का प्रॉफिट होता है तो मेरे हिसाब से प्रॉफिट बुक करना चाहिए। और जहां तक बात है Alok Industries, देखो मैं ये नहीं कह रहा कि कंपनी बर्बाद होगी, जी नहीं, बर्बाद नहीं होने वाली है ये कंपनी, लेकिन जब सस्ता मिले तब दाव लगाने का मौका होता है। यहाँ पर जब ये सस्ता था, जब ये आपको मिल रहा था 12 रुपये की रेंज में, 13 रुपये की रेंज में, तब डेफिनेटली मैंने कहा था कि जिनको रिस्क लेना है वो यहाँ पर बाई कर सकते हैं, स्विंग ट्रेड यहाँ पर कर सकते हैं। लेकिन अब ये 18 से 20 का जो रेंज है ना, यहाँ पे मुझे लगता है कि रिस्क ज़्यादा है, रिवॉर्ड कम है। और यही वजह है कि मैं कह रहा हूँ कि मुझे शायद लगता है कि 19 और 20 का जो लेवल है वहाँ पर एक प्रॉफिट टेकिंग यहाँ पर आ सकती है।
और जब वो प्रॉफिट टेकिंग आएगी तब मौके बनेंगे यहाँ पर। जब नीचे की तरफ गिरेगा दोबारा से, जब दोबारा पंद्रह रुपये की रेंज में जाएगा तब जाके खरीदारी के मौके यहाँ पर बनते नज़र आ सकते हैं। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। इसको स्विंग ट्रेड के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। अभी का इसका जो फंडामेंटल है उसको ध्यान में रखते हुए, कल को अगर मान लीजिए कि कंपनी अच्छे क्वार्टरली नंबर्स अगर रिपोर्ट करना शुरू कर देती है तब हम इसको लॉन्ग टर्म के लिए भी कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए इसको स्विंग ट्रेड के लिए ही कंसीडर किया जा सकता है। तो ये तो मेरा ओपिनियन रहा। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स है यहाँ पर, जिनमें से एक है कि जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं ना, क्योंकि यही लोग बड़े गेम खेलते हैं, वो क्या खरीद रहे हैं क्या बेच रहे हैं, उनका पूरा पोर्टफोलियो वो भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर अपडेट के साथ आप चेक कर पाओगे यहाँ पर। और इनके पोर्टफोलियो में कई बार आपको ऐसे शेयर्स भी मिलेंगे जिसका नाम तक आपने सुना नहीं होगा, और कई बार Penny Stock भी होते हैं। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फ़ायदा उठाइएगा ज़रूर। वीडियो को यहीं पर एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Alok Industries के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। इसके अलावा टेक्सटाइल सेक्टर का ट्राइडेंट जो है वो जिसने दो दिन में बड़ी आग उगली थी और अब डिक्लाइन आ रहा है, और जब ये तेज़ी आ रही थी तभी मैंने आपको वीडियो बनाकर बताया था, और ये सस्ते प्राइस पे जब मिल रहा था तीस रुपये पर सत्ताईस पे, तब भी मैंने कहा था कि हाँ भैया खरीदारी के मौके हैं। और अगर आप चाहते हैं कि अब जब इस लेवल पे पहुंच चुका है तो इसका भी अपडेटेड वीडियो बनाऊं तो कमेंट में उसका भी नाम लिखिएगा। जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी उतना जल्दी वीडियो आएगा। और बॉम्बे डाइंग को लेकर अगर आप देखोगे तो एक महीने में इसने भी आग तो पकड़ी है, तो अगर आप चाहते हैं कि इसके बारे में भी बात करूँ तो उसका भी नाम लिखिएगा। Thank you.